बाद्सापुर्वालो आपने मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाया मोदी जी ने one rank one pension का वादा पूरा कर दिया और आज मैं आपको कहने आया हूं कि one rank one pension का तीसरा वर्जन भी तीसरा वर्जन भी मोदी जी ने लागू कर दिया है अब नई तनक्वा के साथ पेंशन मिलने वाली है भाई ओवे नो ए राहूल बाबा जो है कॉंग्रेस के जानते हो न जरह अरे जानते हो या नहीं जानते हो ए राहूल बाबा ए जूट बोलने का मसीन ह कि अगनी वीरों को इसलिए योजना लाए है कि सरकार उनको पेंसन वाली नौकरी नहीं देना चाहते हैं अगनी वीर योधना अगनी वीर योधना केवल और केवल हमारी सेना को जवान रखने के लिए बनाई रही ही मैं आज कह कर जाता हूं हर्याना की माता को बेहनों को आपके नो निहाल में सेना में बेधते वर्त मत जग यह गा हर्याना के एक एक अगनी वीर को हर्याना सरकार और भारत सरकार पेंसन वाली नौकरी देने वाली है पेंसन वादी और मैं आज बात्सापुर में कह कर जाता हूँ पाँच साल के बाद कोई अगनीवी रहसा नहीं होगा जिसके पास पेंसन वाली नौकरी नहीं होगी किसी को डरने की जरूरत नहीं है भायो वेनों तीन अक्तुबर को माता रानी का त्योहार शुरू हो रहा है नवरात्री शुरू हो रही है और पांच अक्तुबर को आपको वोट डालना है पांच अक्तुबर को वोट डालते वक्त इसकती का अपमान करने वाले राहुल बाबा और उसकी कॉंग्रेस पार्टी को जवाब देना है जवाब देना है और ये थुरुष्टी करन में अंद्रे हुए है मुझे बताओ बादसा भुरवलो अहोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए दा या नहीं बनना चाहिए दा जोर से बलो बनना चाहिए दा या नहीं बनना चाहिए दा एक घर्व से कहते हैं हमने अयोध्या के विचार को हरा दिया राहुल बाबा सीटों पर हार जित तो होती रहती है आप इसको रामलल्ला के अपमान के साथ मत जोड़ो आपकी पाटी ने साड़े पांच सो साल से रामलल्ला टेंट में थे अस्ताई मंदिर में थे कुछ नहीं किया मोदी जी ने मोदी जी ने भूमी पुजन भी किया मंदीर भी बनाया और प्राण प्रतिष्टा करने का काम भी कर दिया